Hello friends, Kshitij home vlogs में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आप लोगों ने जो मेरे चैनल को लाइक किया है, सब्सक्राइब किया है, सपोर्ट किया है मुझे, इसके लिए आप सभी लोगों का फिर से बार बार धन्यवाद है। और मैं, मैंने जब अपना चैनल शुरू किया था, मैं तभी से चाह रही थी अपना इंट्रो वीडियो मैं बनाऊं, लेकिन मैं नहीं बना रही थी। मेरा थोड़ा सा चैनल ऊपर जाए तो मैं बनाऊं, लेकिन अब मुझे लगा कि मैं अपना इंट्रो वीडियो बनाऊं। तो आज का ये जो मेरा वीडियो है, ये इंट्रो वीडियो है, मैं अपने बारे में आप लोगों को बताऊंगी। तो मेरा नाम है सुरुचि कुमारी, मेरा जन्म हुआ है भागलपुर में। मेरे दो भाई हैं और मैं हूँ, और मेरे मम्मी पापा सभी लोग, हम लोग सभी लोग भागलपुर में ही रहते थे और वहीं से मेरी पढ़ाई लिखाई भी हुई है। जब मैं टेंथ क्लास में पढ़ती थी तो उस समय जब मैं पढ़ रही थी तो उतना ज़्यादा, जब मैं छोटी थी टेंथ से पीछे के क्लासों में जब मैं पढ़ती थी तो उतना ज़्यादा पढ़ाई से लगाव नहीं था, लेकिन जब मैं टेंथ क्लास में थी और जब मेरे एग्ज़ाम आए तो मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी और लग रहा था कि मैं एग्ज़ाम नहीं दे पाऊँगी। तब उस समय समझ में आया कि पढ़े लिखे होना बहुत ज़रूरी है और मेरी थोड़ी बहुत तबीयत ख़राब ही थी, उसी में मैंने टेंथ का एग्ज़ाम दिया और इतना समझ में आया कि पढ़े लिखे होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो फिर मैंने भागलपुर तिलका मांझी विश्वविद्यालय T M B U university से मैंने समाजशास्त्र सोशियोलॉजी से एम ए तक की पढ़ाई की। और क्योंकि ग्रेजुएशन होने के बाद मेरी शादी हुई थी और उसके पहले मैंने बहुत सारी चीज़ों को सीखा था, क्योंकि भागलपुर में जहाँ जिस जगह मैं रहती थी तो वहाँ पे सिखाने का बहुत सारा चीज़ आसानी से मिल जाता था। जो वहाँ का एक कॉलेज रोड है, वहाँ पे हर चीज़ें सीखने को मिलती थी। तो लेकिन मैंने सिलाई का तो मैंने पूरा का पूरा कोर्स किया था, जो पढ़ाई के साथ जो सिलाई सिखाया जाता है उसका मैंने छः महीने का फुल कोर्स किया था। और उसके अलावा मैंने बहुत सारी चीज़ों को सीखा है और बहुत कुछ मतलब सीखना पसंद था, उसको भी सीखा है और पढ़ाई भी अच्छे से की। उसके बाद फिर मेरी शादी भी भागलपुर में ही हो गई, लेकिन फिर हम बाहर रहने लगे, बाहर चले आए। और कभी और क्योंकि मैं अकेली थी तो बच्चों को खुद से ही रखना होता था। और अब थोड़े से मैं, अगर आप मेरे चैनल पे बने हुए हैं और शुरू से हैं तो आप अगर मेरे किसी किसी वीडियो में आपने मेरे बच्चों को देखा होगा तो अब वो थोड़े से बड़े हो गए हैं, तो मेरे पास टाइम, मुझे टाइम मिलने लगा। तो फिर मैं आप सभी लोगों के साथ मैंने जो कुछ भी सीखा है उसको मैं शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने बहुत कुछ सीखा था और बहुत मतलब मुश्किलों से भी कुछ कुछ चीज़ों को सीखा था, क्योंकि पढ़ना भी होता था और लेकिन सीखना भी होता था। सीखने के लिए जाना होता था, जैसे अभी तो मोबाइल में भी बहुत चीज़ें हम बैठे बैठे सीख लेते हैं, हमारे समय में ऐसा नहीं था। हमें जाके सीखना पड़ता था, चीज़ों को ख़रीदते थे, सीखते थे और एक एक चीज़ का अच्छा खासा उस समय पैसा लगता था। तो मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं। तो फिर इसी तरह से मैंने बहुत कुछ सीखा है। तो फिर मेरी बेटी ने देखा मेरे कुछ चीज़ों को। ऐसे तो अगर आप मेरे चैनल पे बने हुए हैं और पुराने हैं, सब्सक्राइबर हैं, तो आपने देखा होगा कि मेरे मायके में जब पानी आता है तो बहुत ज़्यादा पानी आता है और पहले इतना पानी नहीं आता था। एक बार जब पानी आया तो पूरा घर के अंदर पानी चला आया और हमारा उस समय सिर्फ ग्राउंड फ्लोर का ही घर था और मेरी सभी चीज़ें मैंने जो भी सीखा था मैंने सबको अच्छे से रखा हुआ था, लेकिन जब वो बाढ़ का पानी आया तो सभी चीज़ें उसमें बर्बाद हो गई, क्योंकि जहाँ मैं रहती थी, मैं पहले पूर्णिया में रहती थी और मेरे छोटे छोटे बच्चे थे, तो पहले पहले मेरी बेटी का जन्म हुआ और वो भी सर्जरी से हुआ, तो काफ़ी समय लगा। पहले जैसा होने में थोड़ी सी मेरी बेटी बड़ी हुई, फिर मेरा बेटा हुआ, फिर से मेरी सर्जरी हुई। उस उस सर्जरी के पहले भी फिर से मेरी एक सर्जरी हुई, तो काफ़ी समय लगा, मतलब अपने आप को ठीक होने में मुझे अच्छा खासा टाइम लगा। और फिर छोटे छोटे बच्चे थे, उनको खुद से ही देखना पड़ता था, क्योंकि मेरे हस्बैंड स्कूल में टीचर हैं, वो शिक्षक हैं, तो सुबह वो चले जाते थे, शाम में आते थे, दिन भर खुद से ही दोनों बच्चों को रखना होता था। और काफ़ी मुश्किलों का सामना करते हुए मैंने अप, अपना समय को बिताया था। और अब अगर आप मेरे चैनल को देखते हैं तो आपने मेरे बच्चों को देखा होगा, अब वो थोड़े से बड़े हो गए हैं। तो मेरी बेटी बोली कि तुम जितना भी चीज़ सीखी हो तो सिर्फ सीख के ही रह गई, तो तुम घर बैठे, क्योंकि मैं कहीं जा, जाना आना अब मेरे से संभव नहीं है कि मैं कहीं जाऊं, तो इसलिए मेरी बेटी ने कहा कि तुम घर में ही अपना सिखाओ, बैठ के सिखाने में क्या ही लग रहा है। तो मैं एक बार गई थी, पिछले लगभग साल भर पहले मैं गई थी, भागलपुर ही मार्केट में गई थी, मगर इतना सब कुछ पुराना हो गया है, क्योंकि मेरी शादी को उन्नीस साल हो गए हैं और मैंने जो भी सीखा था उन्नीस साल पहले सीखा था। और जब मैं उन चीज़ों को लाने के लिए मार्केट गई तो मुझे पूरा पूरा मिला नहीं, और अभी के समय के हिसाब से मिलता है। जैसे कि मैंने फ्लावर मेकिंग सीखा था तो हम सारा कुछ खुद से ही बनाते थे। एक पेपर आता था, उसको काट के उसमें तार लगा के और हम उसका पत्ता बनाते थे, फिर फूल बनाते थे। तो उसमें से अब मिलता है सामान, मिलता है, लेकिन सभी चीज़ें जो हैं वो बदल गई हैं। तो फिर उस बार जब मैं लाई तो आधा अधूरा सामान ही ला पाई थी। तो अब मैं फिर मैं कोशिश करूँगी, मैं जा के लाऊँगी और आप सभी लोगों को मैं बहुत कुछ, मैंने जो भी सीखा है मैं सब कुछ सिखाना चाहती हूँ, ताकि मुझे अच्छा लगता है सिखाने में और मेरा मतलब मेरे पास समय भी काफ़ी रहता है और मुझे वो सब करने में, बनाने में, कुछ भी चीज़ों को डेकोरेशन करने में बड़ा अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने इस चैनल को खोला है। और और तो यही सब है, यही है मेरी दुनिया और यही मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी। तो आप सभी लोग मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए और मेरे साथ बने रहिए।